नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से भारत समाचार के इस खास कार्यक्रम में, जिसमें हम लेकर आते हैं आपके लिए पर्दे के पीछे की खबरें, वो खबरें जो सत्ता के गलियारों में कानाफूसी और चर्चाओं पर आधारित होती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस बार का power center. लखनऊ प्रदेश की राजधानी है, प्रदेश का सबसे सुंदर शहर है, लेकिन लखनऊ की कुछ ऐसी चीज़ें लोगों को खटकती हैं और पता नहीं क्यों उस पर सरकार की नज़र नहीं जाती। बात आज लखनऊ को स्मार्ट सिटी बनाने वालों को यह याद दिलाना है कि यह स्मार्ट सिटी लोगों के लिए बड़ी परेशानी और मुसीबत का कारण बना हुआ है। लापरवाही और गैर जिम्मेदारी के चलते लखनऊ शहर नरक बना हुआ है और इसका जिम्मेदार नगर विकास विभाग है। लखनऊ में पिछले दो सालों से सीवर पाइपलाइन की खुदाई चल रही है। शहर में अधिकांश सड़कें खोद दी गई हैं। जो काम दो साल में पूरा हो जाना चाहिए था वो दो साल से ज़्यादा का समय हो गया, आज तक पूरा नहीं हो पाया। अच्छा, ये समस्या लोगों को दिखती नहीं क्या? और दिखती है तो कोई इस पर बोलता नहीं। सारे वीवीआईपी, मंत्री, अधिकारी, हजरतगंज, तमाम सारे जो आसपास के इलाके हैं वो यहाँ पर हैं और खुदे पड़े हैं। कमिश्नर ऑफिस से लेके, कमिश्नर के आवास से लेके, डीएम के आवास से लेके, विधानसभा, दारुल सफा, कोई इलाका छूता नहीं है। लेकिन स्मार्ट सिटी की दुर्दशा पर कोई बोलने को तैयार नहीं है। मामला जून उन्नीस में जब बीजेपी की सरकार ने ये सीवर अमृत योजना के तहत ये काम शुरू किया तो दो साल में इसको जून में इक्कीस में ख़त्म हो जाना चाहिए था। पचास करोड़ रुपए के लागत करीब इस पर योजना पर आ रही है। जल निगम ये काम करवा रहा है, लेकिन निर्धारित अवधि बीत चुकी है, काम अभी बहुत बड़ा बचा हुआ है और लखनऊ के लोग कीचड़ और जाम से जूझ रहे हैं। जब हम लोग छोटे थे तो एक नारा बड़ा गूंजता था कि मुस्कुराइए आप लखनऊ में हैं। लखनऊ आते थे तो बड़ी खुशी होती थी, लेकिन ये दुर्दशा देखकर अब लखनऊ में लोग मुस्कुराते नहीं बल्कि मुंह बिचकाते हैं, क्योंकि यह गंदगी, ये सड़कों पर जाम, ये सड़कें खुदी हुई, मिट्टी, बरसात होने के बाद चलना उस पर दुश्वार, इसके लिए जिम्मेदार कौन है? और मज़ेदार बात यह है कि UTTAR PRADESH का नगर विकास मंत्री इसी लखनऊ के रहने वाले हैं, आशुतोष टंडन गोपाल जी। वो लखनऊ मध्य से विधायक हैं। उनके प्रमुख सचिव हैं रजनीश दुबे, जल निगम के एमडी हैं अनिल कुमार। ये तीनों इसके लिए जिम्मेदार हैं।
कीचड़ सड़कों पर फैला हुआ है। बारिश होते ही लखनऊ में गंदगी का अंबार लग जाता है सड़कों पर। पूरा शहर जाम की चपेट में है। लापरवाही किसकी है, किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई होगी कि नहीं, और किसी काम की कोई समय सीमा तय है और अगर उस समय सीमा में वो नहीं होता है तो कार्यदायी संस्था पर क्या कार्रवाई हुई। सबको अपना अपना कमीशन चाहिए, कमीशन लेके किनारे हो जाओ। जनता चाहे नरक भोगे या सुख, इससे उनको कोई लेना देना नहीं है। जिस शहर पर लोगों को बड़ा अभिमान था कि लखनऊ नफासत, नज़ाकत, ऐतिहासिक, मुगलकालीन, आधुनिक तमाम सभ्यताओं का तालमेल है, तमाम खूबसूरत चीज़ें हैं यहाँ, वहाँ पर चलना दुश्वार है पैदल, गाड़ी से, किसी भी तरह से। जिन्हें इनाम मिलना चाहिए था उन्हें सजा मिली। सरकार का भी अंदाज अलग है। जब वो इनाम देती है तो खूब शोर मचाती है, लेकिन जब सजा देती है तो कई बार वह चुपचाप मामले को ठंडा करके खाती है। पिछले दिनों UTTAR PRADEsh में चौदह अपर पुलिस अधीक्षकों के तबादले हुए। सामान्य तबादला आए दिन होता है, लेकिन हैरानी तब हुई जब उनमें दो नामों पर नजर पड़ी। पहला नाम है चंदौली में एएसपी ऑपरेशन रहे अनिल कुमार का। दूसरा नाम है इटावा में एसपी सिटी रहे प्रशांत कुमार का। ये दोनों नाम खास क्यों हैं? इसलिए कि अनिल कुमार जब चंदौली में एएसपी ऑपरेशन थे तो वहां आरआई रविंदर सिंह ने उनको कमरे में घुसकर गाली गलौज किया, बेइज्जत किया। हालांकि एसपी ने उसे निलंबित कर दिया था, लेकिन अनिल कुमार को सजा दी गई और चुपचाप दी गई। अब उन्हें वहां से हटाकर मेरठ में पीएससी में उप सेना नायक बना दिया गया और महत्वहीन जगह भेज दिया गया। अब बात आती है इटावा की। पंचायत चुनाव में भाजपा कार्यकर्ताओं ने एसपी सिटी प्रशांत कुमार को थप्पड़ मारा था, जिसका वीडियो बहुत वायरल हुआ था, आप सबको याद होगा वो बात। लेकिन जब ये तबादला सूची आई तो चुपचाप प्रशांत कुमार को मुजफ्फरनगर में एसपी क्राइम बना दिया गया। सरकार के ये इंसाफ का तरीका बड़ा निराला है और ये लोगों में दबी जुबान, चूंकि पुलिस एक अनुशासित महकमा है, उसमें चर्चा तो हो रही है कि चुनाव भी जितवा लो, पुलिस वाले को थप्पड़ भी मारो, और जिसने एक बार बोनट पे घुमाया था उसका नाम इतिहास के पन्नों में लिखे रहो, जब जहां जरूरत पड़े खोल के दिखा दो।
तो ये चीज़ें ऐसी हैं जो दर्शाती हैं कि सरकारों का चरित्र एक जैसा होता है। वो चुनाव जीतने की खातिर किसी भी अफसर की बलि ले सकती हैं। ये दोनों अफसर ऐसे थे जिनका सरकार के खिलाफ या समाज के खिलाफ कोई गलत नहीं था। ये दोनों कानून का पालन करा रहे थे, पालन करने वाले लोग थे। लेकिन बड़ी विचित्र बात है कि इन दोनों अफसरों को अगर सरकार प्राइम पोस्टिंग देती तो यह माना जाता कि लोकतंत्र में अगर आलोचना भी हो जाए तो उसको सुनकर बर्दाश्त करने का मादा सरकारों में होता है और सत्ता शीर्ष पर बैठे लोगों में होता है। लेकिन कहा जाता है कि कई बार सरकार मन में रख लेती है कि अच्छा ठीक है, अभी इसको ठंडा करके खाएंगे, इन अफसरों को सबक सिखाएंगे, और वही हुआ। पंचायत चुनाव समाप्त हो गए, जहां जीतना था वहां जीत लिए, जहां हारना था वहां हार गए। बात बहुत छोटी सी है। अपर पुलिस अधीक्षक स्तर के अधिकारियों को कोई बहुत महत्व भी नहीं मिलता, उन पर लोग चर्चा भी नहीं करते। आईपीएस हो, IAS हो तो उसकी और ज़्यादा महत्व होती बात होती है। लेकिन मुद्दा बड़ा है और बड़ा ये है कि संविधान की रक्षा, कानून की रक्षा के लिए अपनी बेइज्जती कराने वाले जूनियरों से, पार्टी के कार्यकर्ताओं और नेताओं से भी उनको अगर सजा दी जाएगी तो हिम्मत कौन करेगा कि कानून व्यवस्था को कैसे बनाए रखा जाए, अगुवाई कौन करेगा? एसपी साहब मान लो घर में बैठे हैं तो सीओ, एडिशनल एसपी और थाना अध्यक्ष ही तो भिड़ेंगे। तो मार खाकर चुप रहने की कला अगर किसी में है तो यूपी पुलिस के अफसरों में है। सरकारें किसी की रही हो, ये हर युग में हुआ है। न तुम हमें कहने हकदार हो न हम तुम्हें। तो बहरहाल तुम्हारी भी जय जय, हमारी भी जय जय, न तुम हारे न हम हारे। यूपी में चुनाव होने वाले हैं, सौ दिन के लगभग समय बचा है, लेकिन जो रुझान आ रहा है उसमें बीजेपी विधायकों और मंत्रियों के लिए बुरे दौर की तरह है। वो जहां वो जाते हैं कुछ ना कुछ ऐसी घटना हो जाती है कि उन्हें इज्जत आबरू बचाकर भागना पड़ता है। कई जगहों पर बीजेपी के विधायकों और मंत्रियों को बेइज्जती का सामना करना पड़ रहा है। अभी आपको याद होगा कि पिछले दिनों उमेश मलिक जो बीजेपी के विधायक हैं, उनके ऊपर काला तेल फेंक दिया गया था। वो मामला शांत पड़ा था, तब तक मंत्री कपिल देव अग्रवाल के सामने सर्किट हाउस में सिंचाई विभाग के अफसरों और कुछ व्यापारियों के बीच मारपीट हो गई। अब इस तरह के मामले देखकर लोग आनंद तो खूब लेते हैं, लेकिन ये भी सोचते हैं कि आखिर क्या होने जा रहा है। चुनाव जैसे जैसे करीब आ रहा है, जो भी कदम रखती है सरकार या उनके मंत्री, वो कुछ ना कुछ विवाद में आ जा रहे हैं।
तीसरा मामला, मथुरा के विधायक हैं बीजेपी के पूरन प्रकाश, वो एक जगह गांव में गए, वहां गांव वालों ने उनको जमकर फटकारा और बैरंग लौटा दिया मौके से। चौथा मामला इसी तरह का है, मथुरा के ही मंत्री हैं चौधरी लक्ष्मी नारायण, उनको भी जनता के विरोध का सामना करना पड़ा। चुनाव में सौ दिन बचे हैं, आप इसे चुनाव पूर्व रुझान भी मान सकते हैं, क्योंकि जिस तरह से बीजेपी नेताओं के प्रति आम जनमानस में नाराजगी आती जा रही है, उससे ये लगता है कि वो उन विधायकों और मंत्रियों के काम से संतुष्ट नहीं है। देखिए, जब से पश्चिमी UTTAR PRADESH में ये किसान आंदोलन शुरू हुआ है, उसके बाद से थोड़ा ये मामले और गरमाने लगे हैं। बीजेपी अपने आप को पार्टी विद डिफरेंस कहती है, बड़ी आचरण और चरित्र वाली पार्टी कहती है, लेकिन उसकी सरकार में जिस तरह से अफसरों ने मनमानी की थी, अब उसका खामियाजा विधायक और मंत्रियों को भोगना पड़ेगा। एक मामला था, मंत्री कपिल देव अग्रवाल सर्किट हाउस में बैठे थे, सिंचाई विभाग की कुछ जमीन कुछ फैक्ट्री मालिकों ने कब्जा कर रखी थी, उसको लेकर पंचायत होनी थी, क्योंकि प्रशासन ने पुलिस और बुलडोजर लगाकर वो जमीन अपने कब्जे में कर ली और बाउंड्रियां गिरवा दी। बातचीत चल रही थी, उसी बीच मंत्री के सामने मार पिटाई शुरू हो गई और सिंचाई विभाग के एक्सीएन पर कुछ लोगों ने हाथ छोड़ दिया। दूसरा नमूना जो मथुरा में देखने को मिला विधायक पूरन प्रकाश के साथ। पूरन प्रकाश तीसरी बार विधायक हैं, वो दो बार लोकदल से पहले चुनाव जीते हैं, वो अब बीजेपी में हैं। वो गए थे गांव में, सात बच्चों की वायरल बुखार से मौत की खबर थी, जहां पर पूरन प्रकाश को जनता ने बहुत फटकारा और उनको वहां से बेइज्जत करके वापस भगाया। फिलहाल चूंकि जनता नाराज थी, बच्चों को समय से इलाज नहीं मिला, उन्हें बीजेपी विधायक की हमदर्दी नहीं चाहिए थी, इलाज चाहिए था, वो अपने लोगों को खोने का दर्द था। उधर चौधरी लक्ष्मी नारायण भी कह रहे हैं कि तुम लोग बड़े बेसब्रे हो जाते हो, थोड़ा से सहन करो। मंत्री को भाई सब सुख सुविधाएं हैं, उनको कोई कमी नहीं है, चाहे कोरोना काल चले, चाहे जो स्थितियां बने, उनका खर्चा तो सरकार उठा रही है। हाँ, जनता चूंकि अभाव में है और तमाम सारी महंगाई का और बेरोजगारी का सामना कर रही है, अब वही जो है बर्दाश्त भी करें। तो कुल मिलाकर यह है कि अभी चुनाव से पहले पश्चिमी UTTAR PRADESH के ये तीन चार मामले हैं, ये इस बात का संकेत देते हैं कि बीजेपी के लिए आने वाले दिन अच्छे नहीं हैं। वैसे इन हालातों पर यह कहा जा सकता है कि अभी वक्त रहते कोई तरकीब निकाल लीजिए, वरना बीजेपी जिस फार्मूले से आई थी वही फार्मूला उस पर भारी पड़ सकता है और जनता उसी फार्मूले से उन्हें वापस लौटा सकती है।
राजनीतिक व्यक्ति जो होता है वो हर खेल में माहिर होता है, चाहे बच्चों का हो, चाहे बड़ों का हो और बूढ़ों का। तो आज बात एक ऐसे ही राजनीतिक व्यक्ति की होगी जो राजनीति का तो बड़ा खिलाड़ी है ही, लेकिन जनता का भी वो दिल जीतने की लगातार कोशिश करता है। बात आज हो रही है कानपुर के मंत्री और विधायक सतीश महाना की। सतीश महाना करीब सात बार विधायक रह चुके हैं, लेकिन चुनाव अब करीब है और क्षेत्र में जब वो घूमते हैं तो उनके कई सारे रंग देखने को मिलते हैं, या यूं कह सकते हैं कि मंत्री जी कुछ भूली बिसरी यादों को समेटने में जुटे हैं। महाना ने अपने विधानसभा क्षेत्र में दौरों के दौरान कहीं वो बच्चों के साथ बैठकर गुट्टक खेलने लगते हैं, कहीं वह कार्यकर्ताओं को दुकान पर बैठकर उनके लिए चाय बनाने लगते हैं, उनको चाय पिलाते हैं, और कई बार वो ऑटो रिक्शा में खुद ड्राइवर बन जाते हैं और लोगों को सफ़र कराते हैं। वैसे राजनीतिक व्यक्ति को हर गाड़ी चलाने का खूब अनुभव होता है, क्योंकि वो सरकार बाखूबी चलाता है और सरकार के दांव पेच से ज़्यादा कठिन तो गाड़ी चलाना है नहीं। महाना जी महाराजपुर क्षेत्र है कानपुर का, वहाँ से वो विधायक हैं। अभी वो क्षेत्र में टहल रहे थे सरसौल इलाके में, तो वहाँ बच्चों को उन्होंने गोटियाँ खेलते देखा तो उन्हें अपना बचपन याद आया। कहते भी हैं कि बच्चे और बूढ़े इनका व्यवहार लगभग एक समान होता है। हालांकि महाना जी अभी बूढ़े नहीं, जवान दिखते हैं, लेकिन दिल का क्या है, वो अपने काबू में तो रहता नहीं है। तो बैठकर बच्चों के साथ गोटियां खेलने लगे। अब वीडियो वो तेज़ी से वायरल हुआ, तो कम से कम बीजेपी सरकार के, योगी सरकार के एक मंत्री का जनमानस के बीच इस तरह जमीन पे बैठना अपने आप में एक अच्छा उदाहरण है। ये सरलता और सहजता की एक पहचान भी है। सियासत ने उन्हें इतनी बुलंदी दी, ऊंचाई दी, वो मंत्री बने, प्रदेश और देश में उनका काफ़ी नाम है। लेकिन बुलंदी पर रहने वाला व्यक्ति अगर आम आदमी और गरीब आदमी और बच्चों तक की स्थिति जानने के लिए ज़मीन पर बैठता है, तो ये निश्चित ही इंसानियत और संवेदनशीलता दोनों को दर्शाता है कि वो अपने लोगों से काफ़ी निकटता से जुड़ा हुआ है। अब बचपन भी इसी के साथ उसमें घुल मिल जाता है। गांव की मिट्टी, लोगों की बातचीत, तमाम सारे अनुभव हो जाते हैं। हालांकि देखिए, बीजेपी में जो भी मंत्री हैं वो जनमानस का काम करने में बहुत विश्वास न रखते हो भले, या जनमानस को सीधे वो लाभ न पहुंचा पाते हों, लेकिन बातों से और काम से और अपने आचरण से वो पूरी कोशिश करते हैं कि जनता को संतुष्ट रखा जाए। सियासत में हर कदम के अपने मायने होते हैं।
उम्र या पद चाहे जितना बड़ा हो, लेकिन वो हृदय की अंतरात्मा से बड़ा नहीं हो सकता। महाना जी स्वस्थ रहें, अपने लोगों के बीच लोकप्रिय हों, उनका दुख दर्द बांटते रहें, अच्छे बुरे में साथ रहें, चाय भी पिलाते रहें, क्योंकि चाय का भाजपा में बड़ा प्रचलन है और बहुत सारे मंत्रियों को अनुभव भी है, तो उनकी चाय निश्चित तौर पर खास होगी और उसकी मिठास भी लोगों को पसंद आए, हम यही शुभकामनाएं देते हैं। यूपी की ब्यूरोक्रेसी में एक तस्वीर इन दिनों चर्चा का विषय बनी हुई है, या यूं कहें तो उसने तहलका मचाया हुआ है। सोशल मीडिया पर वह तस्वीर काफ़ी वायरल हो रही है और ये तस्वीर है सब्जी बेचते हुए एक IAS अफसर की। देश और विदेश में भी ये तस्वीर काफ़ी ख्याति प्राप्त कर चुकी है। तस्वीरों में वरिष्ठ IAS अधिकारी अखिलेश मिश्रा सब्जी बेचते नजर आ रहे हैं। 20 रुपया किलो टमाटर। सब्जी की दुकान पर बैठकर मिश्रा जी सब्जी बेचते हैं और जो सब्जी बेचने वाली थी वो अपना सामान समेट रही है। बहरहाल अखिलेश मिश्रा 2009 बैच के IAS अफसर हैं, बनारस के वो रहने वाले हैं, साहित्य प्रेमी हैं, साहित्यिक हृदय रखते हैं। तमाम सारे मंचों पर वो कविताएं भी पढ़ते हैं, शेरो शायरियां करते हैं और जहां भी रहते हैं उन्होंने अपनी लेखनी से, अपने विचारों से एक छाप छोड़ी है। यूट्यूब से लेकर सोशल मीडिया तक पर भी उनकी काफ़ी पहचान है। 2018 में जब वो पीलीभीत के डीएम थे तो उन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी और प्रसिद्ध कवि गोपाल दास नीरज की स्मृतियों को सहेजने के लिए भवनों का नामकरण करने के लिए वो काफ़ी चर्चा में आए थे। अखिलेश मिश्रा ने गोमती सफाई के लिए भी विशेष अभियान चलाया था। एक IAS अफसर, नाम एक, काम अनेक, और कहा जाए तो उसके रूप भी अनेक हैं, लेकिन उनकी इस तस्वीर ने उनको बहुत प्रसिद्धि दिलाई है। हालांकि इन दिनों अखिलेश मिश्रा पिछले काफ़ी समय से परिवहन विभाग में विशेष सचिव के पद पर तैनात हैं और कहा जाए तो शासन में विशेष सचिव के पास बहुत ज़्यादा काम नहीं होता, महत्वहीन तैनाती मानी जाती है। हालांकि ये तस्वीर जब तेज़ी से वायरल होने लगी तो अखिलेश मिश्रा ने अपने Facebook पर ये बात लिखी कि उनका उद्देश्य इससे कोई प्रचार पाने का नहीं था। वो इलाहाबाद से लौट रहे थे और रास्ते में एक दुकान पर सब्जी खरीदने के लिए रुके थे, जहां पर जो बुजुर्ग महिला सब्जी बेच रही थी वो थोड़ा काम के लिए गई और उन्हें अपनी दुकान की रखवाली करने के लिए बैठा दिया। इसी बीच उनके साथी ने उनकी फ़ोटो खींच ली और टमाटर बेचते हुए उसको Facebook पर डाल दी। ऐसी तस्वीरों में न तो कोई अपराध है और न कोई बुराई। यह एक अफसर के मन के, हृदय के उन उद्गारों और उस चरित्र को दर्शाती है जो आम जनमानस से जुड़ा रहना चाहता है, जो सड़क किनारे बैठे लोगों से भी आसानी से मिल जाता है, घुलता है और बातचीत कर लेता है। उसे साहबी और गाड़ी और व्यवस्था के बजाय आम आदमी से बातचीत में आनंद आता है। तो स्वाभाविक है कि जिस अफसर के अंदर ईश्वर ने इतने गुण दिए होंगे, उसके लिए सड़क किनारे बैठकर सब्जी बेचना कौन बड़ी बात है। लेकिन अखिलेश मिश्रा जहां भी रहे हैं अपनी छवि के लिए प्रसिद्ध रहे हैं, अच्छा काम करते हैं, ब्यूरोक्रेसी के अच्छे अफसरों में उनकी पहचान है और हंसते मुस्कुराते हुए मिलते हैं। वो इस तनाव भरे काम में, माहौल में, जीवन में ना तो तनाव देते हैं ना तनाव लेते हैं। हाँ, अगर कुछ देंगे तो आपको मुस्कुराहट, कुछ देंगे तो आपको कुछ साहित्य की नई लाइनें। बहरहाल इस बार के power center में इतना ही, लेकिन हम जाते जाते अखिलेश मिश्रा की सामाजिक व्यवस्था पर जो तमाम सारी उनकी लाइनें हैं, सोच हैं, जो साहित्य है, उसकी दो लाइनों के साथ समापन करेंगे। सामाजिक व्यवस्था पर वो लिखते हैं कि कहाँ तो वादा था नौकरी हर एक घर के लिए और कहाँ मिले ना अब दिहाड़ी रोटी भर के लिए। जाति व्यवस्था पर भी उन्होंने बहुत सुंदर लिखा है कि बाभन हुए, यादव हुए, भूमिहार हो गए और सत्ता मिली तो हिंदू जातिवार हो गए। बहरहाल इस एपिसोड में इतना ही। अगली बार फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।